Hello everyone, welcome to learning science. आज का हमारा क्वेश्चन है कि जो Fermi energy है सिल्वर में वो है 5.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। हमें निकालना है Averageenergy freeelectrons का इसी सिल्वर में ज़ीरो केल्विन पर, और हमें निकालना है temperature जहाँ पर जो क्लासिकल फ्री पार्टिकल है, जैसे कि एक ideal gas molecule, उसका ये kinetic energy होगा, यानी कि temperature हमें निकालना है। Given के जो है वो 1.38 into ten raise to power minus twenty three joule per kelvin के बराबर होगा। तो सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे सोल्यूशन में। Fermi energy का वैल्यू दिया है ज़ीरो केल्विन पर, तो हम लिखेंगे E F naught, E for energy, F for Fermi, O for zero kelvin है, नॉट का मतलब वो जो है 5.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होगा। और गिवन में के का भी वैल्यू दिया है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट का वैल्यू, ये आप याद भी रख सकते हो, जो कि हमारा बराबर है 1.38 into ten raise to power minus twenty three joule per kelvin के। सबसे पहले हम निकालेंगे Averageenergy। Averageenergy का फॉर्मूला आपको पता होगा, ये हमने पहले किया है, ठीक है, proof. Average energy E naught bar जो है वो हमारा बराबर होता है three is to five E F naught के। थ्री इज टू फाइव हम लिखेंगे, ई एफ नॉट के जगह पर उसका वैल्यू हमें पुट करना है जो कि है 5.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इन दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना है, तो सबसे पहले थ्री इज टू फाइव को हम पॉइंट के फॉर्म में लिखेंगे। फाइव के पारे में थ्री नहीं आता है, पॉइंट लगाएंगे तो थर्टी होगा, फाइव सिक्स थर्टी, पॉइंट सिक्स आएगा, थ्री इज टू फाइव हमारा, तो point six into five point five one हम करेंगे। पॉइंट सिक्स लिखे, जीरो पॉइंट सिक्स लिखे, सेम है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थ्री कैरी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी थ्री क्रॉस जीरो वन ज़ा जीरो, जीरो फाइव ज़ा जीरो, जीरो फाइव ज़ा जीरो। जो सेम कॉलम में नंबर्स है उसको हमें ऐड करना है, तो थ्री थ्री जीरो सिक्स आएगा, थ्री डिजिट के आगे पॉइंट है दोनों नंबर्स में, तो यहाँ पर पॉइंट थ्री डिजिट के आगे आएगा, हमारा आंसर होगा three point three zero six electron volt. जो kinetic energy है temperature टी पर वो बराबर होता है three is to two K T के। ये एक फॉर्मूला है, आपको याद रखना है, ठीक है। और बुक में ई एफ नॉट का भी फॉर्मूला दिया है जो कि के टी के बराबर आता है, इसका यूज नहीं होगा यहाँ पर, तो इसको हम नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, बुक में मिसप्रिंट हुआ होगा। Kinetic energy हमारा Averageenergy ही है, average kinetic energy E naught bar, वो जो है three is to two K T के बराबर होगा, तो इसका हमें temperature निकालना है। तो temperature हमारा बराबर आएगा two E naught bar is to three K के डिवाइडेड बाय थ्री के के, ठीक है। तो हम लिखेंगे two is to three E naught bar divided by K, और वैल्यूज हम पुट करेंगे। ई नॉट का, ई नॉट बार का वैल्यू अभी हमने निकाला है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम टू डिवाइडेड बाय थ्री लिखेंगे। फिर उसके बाद ई नॉट बार का वैल्यू हमें लिखना है जो कि है three point three zero six electron volt. अब इसको हमें जूल में कन्वर्ट करना है। जूल में कन्वर्ट करने के लिए 1.6 point six into ten raise to power minus eighteen के साथ इंटू करना होगा, ठीक है। तो उसको हम करेंगे divided by 1.38 into ten raise to power minus twenty three आएगा, जो कि बोल्ट्जमैन कांस्टेंट का वैल्यू है। जूल में कन्वर्ट इसलिए किया है क्योंकि के का वैल्यू जूल में है, ठीक है। 3.306 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिलेगा, सिक्स टू ज़ ट्वेल्व, वन चला जाएगा कैरी, टू ज़ीरो ज़ ज़ीरो, वन टू थ्री ज़ सिक्स, टू थ्री ज़ सिक्स। तीन डिजिट के आगे पॉइंट है तो तीन डिजिट के तीन डिजिट के आगे पॉइंट हम लिखेंगे, हमें मिलेगा six point six one two into one point six into ten raise to power minus eighteen. फिर हम क्या करेंगे, वन पॉइंट थ्री एट को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, टू चला जाएगा कैरी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टेन इलेवन, वन चला जाएगा कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री फोर। दो डिजिट के आगे पॉइंट है तो आंसर में दो डिजिट के आगे पॉइंट आएगा, हमें मिलेगा फोर पॉइंट वन फोर। नाउ हम सिक्स पॉइंट सिक्स वन टू को वन पॉइंट सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स टू ज़ ट्वेल्व, वन चला जाएगा कैरी, सिक्स वन ज़ सिक्स प्लस वन करेंगे सेवन, सिक्स सिक्स ज़ थर्टी सिक्स, थ्री चला जाएगा कैरी, सिक्स सिक्स ज़ थर्टी सिक्स प्लस थ्री करेंगे थर्टी नाइन, क्रॉस वन से इंटू करेंगे तो सिक्स सिक्स वन टू ही आएगा, ठीक है। और जो सेम कॉलम में नंबर है उनको हमें प्लस करना है, यहाँ पर टू है, क्रॉस को प्लस करेंगे कुछ नहीं आएगा, ठीक है। और उसी तरीके से सेवन प्लस टू नाइन कंटिन्यू करना है। चार डिजिट के आगे पॉइंट है तो आंसर में चार डिजिट के आगे पॉइंट होगा तो हमें मिलेगा ten point five seven nine two. फिर बाकी के टर्म्स हम लिखेंगे into ten raise to power minus eighteen into ten raise to power minus twenty three और फोर पॉइंट वन फोर को। नाउ इसको हम राउंडिंग ऑफ करते हैं, ठीक है। राउंडिंग ऑफ करके हम सिर्फ तीन ही डिजिट लिखेंगे तो यहाँ पर जब टू को हटाएंगे तो नाइन आएगा, नाइन को हटाएंगे एट, एट को हटाएंगे सिक्स, तो टेन पॉइंट सिक्स हमें मिलेगा into ten raise to power. क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी थ्री को ऊपर लेकर जाएंगे, when the bases are same powers are added हमें करना है, माइनस एटीन प्लस ट्वेंटी थ्री आएगा। ट्वेंटी थ्री में से एटीन को माइनस करना है तो फाइव बचता है, ten raise to power five यहाँ पर बचेगा। यहाँ पर हम टेन पॉइंट सिक्स को हंड्रेड सिक्स डिवाइडेड बाय टेन करके लिख सकते हैं और फोर पॉइंट वन फोर को four hundred fourteen divided by hundred करके लिख सकते हैं। ये पॉइंट है वन डिवाइड में, फिर उसके बाद जितने नंबर्स है उतने ज़ीरो होंगे, ठीक है। एक ज़ीरो हो जाएगा कैंसिल और ये जो टेन है वो थर्ड पर प्रेजेंट है ना, तो उसको ऊपर हमें लेकर जाना है 106 के साथ इंटू हो जाएगा तो हमें मिलेगा 1060 डिवाइडेड बाय 414 और यहाँ पर आएगा 10 रेज टू पावर 5। 1060 को 414 के साथ डिवाइड करना है। 414 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, 4 टू ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, फोर टू ज़ा एट, एट टू एट आता है। 414 को 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन टू फोर टू आता है जो कि बड़ा नंबर है, तो हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे एट टू एट और 160 में से एट टू एट जब हम माइनस करेंगे तो बचेगा यहाँ पर 52, 252, ठीक है। अब 252 जो है 414 से कम है तो पॉइंट लगाएंगे तो आएगा यहाँ पर एक ज़ीरो बन जाएगा 2520। 4145 से कितना होता है हम देखते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू चला जाएगा कैरी, फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स सेवन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू ज़ीरो सेवन ज़ीरो आता है। 414 को हम 6 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स फोर ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू चला जाएगा कैरी, फिर सिक्स वन ज़ा सिक्स प्लस टू करेंगे सेवन एट, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू फोर एट फोर आता है। सेवन से इंटू करेंगे तो इससे ग्रेटर नंबर आएगा 2520 से, तो हमें 6 से इंटू करना है तो हमारा आंसर आता है 2.6। बुक में 2.55 आता है, राउंडिंग ऑफ करेंगे तो 2.6 बन जाएगा, तो हमारा आंसर है 2.6। फर्दर कंटिन्यू भी हम कर सकते हैं, 2520 में से जब हम 2484 को माइनस करेंगे तो बचेगा यहाँ पर 36। पॉइंट पहले लगाया है तो एक ज़ीरो आएगा जो कि कम नंबर है 414 से, तो एक और ज़ीरो लगाना पड़ेगा, तो 2.60 आता है जो कि हमारा 2.6 है into ten raise to power five kelvin. ये है हमारा temperature, लेकिन बुक में ten raise to power four आता है तो यहाँ पर 18 के जगह पर 19 होगा, ये मिस्टेक हुआ है, ठीक है। तो 4 बचेगा जब हम 23 में से 19 माइनस करेंगे, ten raise to power four kelvin आएगा। तो ये है हमारा आंसर 2.6 into ten raise to power four kelvin. वही सेम चीज़ बुक में भी लिखा है, ठीक है। सबसे पहले सोल्यूशन में हम गिवन लिखेंगे। गिवन में Fermi energy का वैल्यू दिया है 0 केल्विन पर, जो कि हमारा बराबर है 5.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के, तो उसको हमें लिखना है। फिर averageenergy जो है वो three is to five E F naught के बराबर होगा। ई एफ नॉट के जगह पर उसका वैल्यू लिखेंगे। इस वाले टॉपिक में हमें ये फार्मूला मिला था तो हमें आंसर मिल जाएगा। Kinetic energy जो है वो three is to two K T के बराबर होता है, ई नॉट बार जो है, तो इससे हमें temperature का वैल्यू मिल जाएगा। Temperature होगा two is to three ई नॉट बार होगा, यहाँ पर ई एफ नॉट नहीं है, ये मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है। बाकी आप अपना सजेशन कमेंट में दे सकते हो। ये वाला फॉर्मूला यूज हुआ है two is to three E naught bar upon K, तो यहाँ पर टू लिखेंगे हम, फिर ई नॉट बार का वैल्यू है ना ये ई एफ नॉट का नहीं, उसको हम लिखेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए one point six into ten raise to power minus nineteen से इंटू करना होगा। बोल्ट्जमैन कांस्टेंट का वैल्यू दिया है उसको भी हमें लिखना है और उसको सॉल्व करना है, तो आंसर आएगा two point five five into ten raise to power four kelvin. और यही है आज का हमारा टॉपिक। Thanks for watching.